मुझे पूरी उमीद है कि आज जब मौसम की वज़ा से खेल में खलल पड़ेगा नहीं पिछ बिलकुल हरी है लेकिन रांच से भरी है अगर आपने कप्तान तयार है कॉल के लिए हैड या टेल किसके पक्ष में गिरेगी गोल्स फॉर टेल्स कफ्तान ने बंचका है यह मुकाबला लेकिन जो जीतेगा वो गहलाएगा चैंपियन समय है फाइनल मुकाबलेगा है अब अले बास आया है क्रीस पर अब उमीद है कि यह टीम की उमीद है फाइज फॉर थ्री टू वण गोड़ेगा प्रयास अब प्ले ओवर्स हैं यह फूर्ती से भागना होगा अगर जीवित रहना जाहते हैं तो विक सिंगल पारी की शुरुवाद अच्छे अंदाज में फील्डरों गेदबास का च्छा ताल मेल बड़िया थ्रो इस सिंगल के साथ की है पारी की शुरुवाद चीदे को बीचे छोड़ दें इतनी तेज भागा यह बल्लेवाद हवाई फायर स्टैंज में पहुंचाना चलाते थे लेकिन यह जाता दूर के इतनी अद्वूद कैच पकड़ी जाएगी ऐसा सोचा नहीं था बल्लेवाद ने बड़िया पकड़ा कैच और बल्लेवादी घिफ्ट में दे दी अपनी विकेट्ट् अब इन्हें सिर्फ अपने बेसिक्स के साथ जुड़े रहना है अगर नीव मजबूत होगी चेंज ऑफ पेस का प्लान है पास बोलर को बलाया गया है अटैक में इस बाल को रोकना मुश्किल ही नहीं ना मुम्किन है मेरे दोस्त हाँ और ना में टाइम वेस्ट नहीं किया बडिया रॉनिंग बट्वीन द विकेट्स फिलर की अच्छी है और बडिया थोगी फिलर बहुत जोड़ चलगी होगी यह गेंडर्द जरूर होगा दुविदा में थे दूंद था मांसे खेले या चोड़े अंतमें हो गए थोड़े से मैसिफ है अब अब है शॉट फिल्डरों को छोड़ो दर्शकों को भी नहीं लगेगी हावा स्टेडियम के बहार चेरा यह शॉट अगर मैंने लगाया होता तो मैं बहुत ही गौर्वानवित होता का इस चीते को पीछे छोड़ दें इतनी तेज भागा यह बल्ले बास नप महीं थोड़ी सी गरबर्ड थी तोड़ा सा ओवर्वांवाश्टेप तीरगा में बेजने का फ्री हिट का टाइम हवा में खेला यह शॉट खाली स्थान को किया टार्गेट हाथे में चूड़े चार रंग अड़िया रंग बटोरा बल्ले बास ने इस टीम की दिल और धरकन है यह इकठे मिलकर बहुत काम किये इन्होंने एक और अच्छी साज़ेदारी अब गोज़ दफिंगर अब गोज़ दिल्कुछ सहमती नहीं है अमपायर के इस डिसीजन से तो चल पड़े है तीसरे अमपायर की तरफ अमपायर ने DRS का किया है इस्तमाल रिव्यू मांगा है बास प्रच्छ प्लेज़ अब गज़ गज़ प्लेज रिवाइज दिसीजन अबी भी भी है खामोश तो सुरच्छ इथाथ है इस फील्डर के प्याच अमपायर ने DRS में बैटिंग करते हैं लेकिन आज बैटिंग ओडर में किया है बदलाव देखते हैं क्या बदलेगा इनका यहाँ थोड़ा सब और ध्यान से देखना पड़ेगा वहाँ परेज है या नहीं है कैमरा ने पगड़ लिया है जी बिलकुल निक है अल्टर एज भी कनफर्म कर देगा कि आवाज आई या नहीं आई जी है बिलकुल है यहाँ पर स्पाइक है यानि कि अल्टर एज ने डिटेक्ट किया डाउट को एरेज किया पहली गेंद पर गवादिया अपना विकेट फील्डर का बढ़िया थ्रो एक तंस तंस के ऊपर बोलर का नुकसान बल्ले बास का पाइदा अमपायर ने सिगनल की है प्री हिट मुफ्ट की गेंद थी लेकिन फायदा उठा नहीं पाए चौका जक्का लगा नहीं पाए बल्ले बाजी टीम के लिए बढ़िया हुआ करने की आविशक्ता नहीं है साजे दारी को बुनना होगा टीम को आगे ले जाना होगा बढ़िया जज्जमेंट तेज रनिंग बढ़िया रन बटोरा बल्ले बाजोने फूर्टी से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो लेक्स पिनर के हाथ में है गेंट क्या फ़सा पाएंगे बैक्समन को फूर्टी से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो ताबर तोड़ अंदाज में पहुचे अपने अर्थशा तक तो करार दिया है अंपायर ने पाट्समन को बिल्कुल सहमती नहीं है अंपायर के इस डिसीजन से तो चल पड़े हैं तीसरे अंपायर की तरफ और यह चुनौती दे रहे हैं अंपायर के डिसीजन को अपील को नकार दिया है अंपायर ने नौट आउट करार दिया है बल्ले बाज को थोड़ा क्रैंप किया एक और डॉट बॉल गेंद बाज की बढ़िया जज्जमेंट तेज रणिंग बढ़िया रंबटोरा बल्ले बाज होने बल्ले बाजी टीम के लिए एक बढ़िया ओवर गेंद बढ़िया थी कठिन सवाल था लेकिन बढ़िया जवाब जाने दिया गेंद को कीपर के पास सटी गेंद डॉट गेंद फील्डरस में डाला दबाव एक को किया दो में तब दील खेलने का अंदाज निराला शॉट बहुत आला जबरदस अर्धिशा तक कि यह यह को जैर हाँ और ना में टाइम वेस्ट नहीं किया बढ़िया रानिंग बिट्वीन डविकेट्स बल्ले बाजी पर इस बार बड़े शॉट का फ्रयास सही समझ बूज के साथ पकड़ा इस कैच को विस भोटकवारी यहां होती है फिनिश या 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 बढ़िया जज़्जमेंट तेज रनिंग बढ़िया रूँ यह गेंद गई है स्टैंस के पार बहुत दूर छे रन कमाल का शॉट तो वो अवसर्ण टंपिंग एक जोरदार अपील कीपर आश्वस्त है तीजरे अंपायर का रुख किया है यहां पर बल्ले बाज ने गेंद को किया मेंस कीपर मुस्तैद उनको भेजा बहार या चीदे को बीजे छोड़ दें इतनी तेज भागा ये बल्ले बास दमदा शौद शानदा शतक और यू मेंस आई है गेंद बास के खाते में विकेट गेंद मैंस्मेंट की गलती फील्डर की मस्ती मिल गया एक और विकेट और ये शांदार पारी भी अब हुई है समा बल्ले बासी क्रम में खासी उठा पटक लोर ओडर बल्ले बास को टॉप ओडर में भेजना क्या बैटिंग ओडर को लंबा करना चाहते है कफ्तान अंडरस्टैंडिंग तो अच्छी थी लेकिन उससे भी बहतर भागने की गती बड़ी गलती हो गई नो बॉल यानिकी फ्री भी यह है आरम सटीक लाइन सटीक लेंद वाड़ विगेट आउट कॉट क्या कर रहे हैं ये क्या सोच रहे हैं ये इस गेंद को तारे में कर दिया है तब्दील ग्राविटेशनल फॉर्स मिल गया है छे स्टैंज में फील्डर नहीं होते वहीं खूबसूरत टाइमिंग जबर्दस शॉट कितना भी बड़ा मैदान क्यों ना हो इस शॉट पे ओवर की आखरी गेंद दे कर गई है चौका बहुत ही महंगा ओवर और गेंद बाज निराश फील्डिंग यूनिट की बड़ी अपील लेकिन अंपायर ने नकार दिया नौट आउट लगता है कि अब रिव्यू की तरफ जाएंगे तूडिंगी विज मेशद लिवीनधू तूडिंग है पतरियर डेलिव्यू लिए से तूजिए मंद है पॉर ओंपायर दिया हूँ रहेगा चतुराई से की है कि इंदबाजी बल्ले बास को रखा है खामोश एक और डॉट गेंग बोलर की अपील कीपर ने दिया उनका साथ लेके नंपायर ने कहा बोलर बहुत निराश है इस डिसीजन से जी बिल्कुल चुनौती दिया है उन्होंने अन फिल्ड अंपायर के डिसीजन को थर्ड अंपायर की मांगी है मदद अपील को नकार दिया है, हमपाय ने नौट आउट बहुत आसान सा कैच डीप में ऐसा लगता है, फ्री होंग डिलिवरी दे कर गए है कैच केंदबाजी यूनिट की एक धमाकेदा शुरुआद गोल्डन डाक फील्डिंग यूनिट की मदद के चलते मिली एक बड़ी सफलता बहुत आशा के साथ गेंद धमाई थी गेंदबाज को गेंदबाज को नहीं किया है, फॉलो निराश है गती में किया परिवर्तन, चक्मा दिया बल्ले बाज, एक दम जड़ में थी यूरकर, बल्ले बाज को अता पता नहीं था गेंद का एक छोर पर विकेट के बाद विकेट गिरती जा रही है, गेंदबाजी जबरदस्त चेंज ओफ पेज, गती में परिवर्तन, फ्लोर गेंद जबरदस चौट के साथ एक अ प्रण बल्लेबासी, नया बल्लेबास क्रीज पर और नया काम करना होगा स्ट्राइक रेट को थोड़ा सा बढ़ाना होगा प्रण बल्लेबास को थोड़ा क्रैंप किया, एक और डॉट बॉल गेंदबास की इस गौन, बैट्समन की गल्ती, फील्डर की मस्ती मिल गया एक और विकेट सटी गेंदबासी बल्लेबास को मतलब समझाया शून्य का नया खिलाडी मैदान पर, अब कोशिश करनी है इनको की अंत तक जमे रहें और टीम को ले जाएं सेफटी तक इस मौके को चौके में किया तबदील, और गोगिया सबाप स्लैम, नो फ्लाइंग जोन भुशिद कर दीजिए इस मैदान को क्योंकि गेंद गई एक बार, फिर हवा में छे रन, गेंदबास के छक्के छुड़ा दिये, छक्का जड़ दिया एक्शन में, आम स्पीड में कोई बदलाव नहीं लेकिन गेंद आई है थोड़ा सा धी में, इसे कहते हैं बड़िया फिल्डिंग एक और नो बॉल, ये एक्स्ट्राज बाद में बहुत महेंगे पड़ेंगे इस टीम को अच्छा मौका है बल्ले बाजी यूनिट के लिए कुछ रन बटोरने का इस समझ बूज के छुबा कर डाली ये स्लोर गेंद आनिसली मैंने भी ऐसे बहुत बार चक्मा खाया है ग्लोरियस ट्रूक रोकने की कोशेश कोशेश गेंद थोड़ी सी पुरानी है पिल्कुल साधारन बल्ले बाजी गिफ्ट में दे दी अपनी विकेट थोड़ा सा इनको संभल के खेलना होगा और कोशेश करनी होगी कि अंत तक ये नाबाद रहे हाइड किया है कि अब आकमन होगा मीडियम पेसस के दुआरा पिक्चर पर्फेक्ट शॉट गजब की खतरनाग गेंद दॉट बॉल के साथ वर्वा समाथ इस गूगी एक और खड़ा आप गेंद दिशाहीन गेंद वाइड का इशारा अंपायर का कुछ गेंदों को छेड़ने में नहीं छोड़ने में ही होती है भलाई समझते हैं बल्ले बास जबर्दस शॉट है ये शॉकिंग इंपक्ट रॉकिंग आउटकम छेरन आउट मिडल ओडर का बल्ले बास अब बैदान पर है और उमीद यहीं है नियंत्रन प्रदान करेंगे वो अपनी टीम को वोड़ डिलिवरी सटी गेंद डॉट गेंद फड़ मीचे की तरफ रही है भीजना क्या सवालों के जवाब पूछने वाले हैं देखते हैं आज इस चपके की गूंज बहुत देर तक सुनाई देगी गेंद बास को आखरी गेंद फील्डरों गेंद बास का च्छा ताल मेल बड़िया थ्रूप इस टॉप बोलर की आखरी प्लिपर डाली टेजी से अंदर बल्ले बास की तूप स्टम्स का निशाना साधा और सही तीर निशाने पर डिरेक्शन काटे का मुकाबला कमाल की जीत जीत के साथ चल पड़ा है इस टीम का आगे की तरफ कारवा सामने वाली टीम ने नेस्ता नाबूद कर दिया आपकी टीम को यहाँ डुड़ ओफ यूर हैट कईए वेल प्लेट और अपने खेल पे फ़ड़ा सा और दीजिए तवज्जो बल्ले के साथ किया जबरदस प्रहार और बिलकुल सही है ये मैनोदा मैच के हगदार लगातार अच्छा करना असान नहीं होता लेकिन निरंतरता इस खिलारी का है गहना कंसिस्टेंटली अच्छा किया मैनोदा सीरीज अबूदा